हेलो एवरीवन, आप सभी का आपके अपने चैनल Shara's Tutorial पे बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं class 10 के बच्चों के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर के आई हूँ। जी हाँ, हमारे पास टाइम नहीं है अब, और इसलिए मैं ग्रामर का मोस्ट इम्पॉर्टेंट लेकर के आई हूँ, जहाँ से आप लोगों के क्वेश्चंस डेफिनेटली पूछे जाएंगे। सो वीडियो को बार बार देखना, लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, वीडियो को सुनना, सुन करके ही याद करना, ठीक है। लिख करके टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, बट हाँ प्रैक्टिस के लिए आप लोग लिखना, जैसे कि आपने क्वेश्चंस लिख लिया और उसका प्रैक्टिस कर रहे हो, ठीक है, तो उस तरीके से प्रैक्टिस करना। और मैं बोल दूँ, वीडियोस तो आप लोगों को अभी देखने ही हैं, बट वीडियोस देखने का एक मतलब पर्टिकुलर टाइम चुन लेना, ठीक है। पढ़ाई के समय वीडियो नहीं देखना है, जिस टाइम पे आप पढ़ाई नहीं कर रहे हो, जो आपका रेस्ट पीरियड है, ठीक है, जिसमें आप रेस्ट कर रहे हो या कुछ भी, ठीक है, या टीवी वगैरह देख रहे हो, तो उस टाइम पे आप वीडियो देख लिया करो, ठीक है। बट जो पढ़ाई का शेड्यूल मैंने आप लोगों को दिया है उसमें हेर फेर मत करना, वो आपका पढ़ाई का टाइम है, उसमें आप करते रहना, वीडियो एक्स्ट्रा टाइम पे देखना, ठीक है। यहाँ पे देखिए आ, मैंने पर्यायवाची शब्द का दिया। पर्यायवाची शब्द में देखिए क्या है, शरीर। शरीर का क्या होता है, देह और तन। पुस्तक, किताब, पोथी। हाथी मतलब हस्ती, गज या गजेंद्र, ठीक है। पक्षी, खग, चिड़िया। अमृत, पीयूष, सुधा। इच्छा मतलब क्या होता है, कामना, चाहत। गंगा, देव नदी, मंदाकिनी। मेघ, बादल, जलद। पेड़, वृक्ष, पादप। नर, पुरुष, आदमी। कपड़ा, चीर, वस्त्र। आकाश, आसमान, अंबर। पुष्प, फूल, सुमन, ठीक है। तो जितने पर्यायवाची शब्द दिए हैं वहाँ से डेफिनेटली क्वेश्चन आएगा ही, सो डोंट वरी। देन और, और भी मुझे कुछ इंस्टेंटली कुछ पता चला कि कुछ और इम्पोर्टेंट हो सकता है तो मैं वो भी दे दूँगी बिफोर एग्ज़ाम, ठीक है। सो इन दिनों चैनल के साथ बने रहिए, क्योंकि जो भी दूंगी वो एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। ये एग्ज़ाम पीरियड में चैनल के साथ बने रहिएगा, मैं अभी भी बोल रही हूँ आप लोगों को, ठीक है। और सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस नहीं किया है तो प्रेस कर दीजिए ताकि नोटिफिकेशन मिले, और जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए उन लोग सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, ठीक है। विलोम शब्द देखिए, अग्रज का अनुज, विष, अमृत, अतिवृष्टि, अनावृष्टि। अच्छा, और एक चीज़ देखिए, कभी हो सकता है आपको अनुज दे दे तो आपको अग्रज लिखना पड़ेगा। तो विलोम शब्द का ना ये दोनों साइड हमें पढ़ना पड़ता है, दोनों साइड ही लर्न करके जाइए। अगर अनुज दिया तो आपको अग्रज लिखना पड़ेगा, अगर अमृत दिया तो आपको विष लिखना पड़ेगा, विष दिया तो अमृत लिखना पड़ेगा, इस तरीके से, ठीक है। तो विलोम शब्द दोनों साइड लर्न करके जाइए। अतिवृष्टि, अनावृष्टि, नास्तिक, आस्तिक, कभी आस्तिक देता है तो नास्तिक लिखना होता है, ठीक है। पूर्णिमा, अमावस्या, ठीक है, अमावस्या का स्पेलिंग देख लेना तो डाउट लग रहा है मुझे, ठीक है। विकर्षण, आकर्षण, मूर्ख, चतुर, पराजय, जय, आयात, निर्यात, ठीक है। आगमन, गमन, आशा, निराशा, अमीरी, गरीबी, स्तुति, निंदा, आधुनिक, पुरातन, उदय, अस्त, आस्तिक, नास्तिक।
ठीक है, तो ये हो गया। उसके बाद क्या, शब्द युग्मों के अर्थ का अंतर या श्रुतिसम भिन्नार्थक शब्द। इसमें देखिए अवधि, अवधि छोटा धी है तो सीमा, बड़ा धी है तो मतलब एक भाषा का नाम, ठीक है। नीर मतलब पानी होती है, नीर मतलब घोंसला भी होती है। परुष, परुष मतलब होता है कठोर, और पुरुष जो होगा वो होगा मर्द या नर, ठीक है। जो आदमी होते हैं, मेल पर्सन होते हैं, उनको पुरुष कहा जाता है। अरि, अरि मतलब होता है शत्रु, छोटा ई वाली शत्रु होती है। और हाँ, ये श्रुति संभिन्नार्थक में इसमें मात्रा लेटर्स अच्छे से देख करके जाना, इसमें कंफ्यूजन बहुत होता है बच्चों को, ठीक है। अरे संबोधन मतलब स्त्री को भी हम लोग अरे सुनते हो उसके उनके हस्बैंड से ऐसे बुलाते हैं ना। देन पवन हवा, पावन पवित्र, कुल मतलब वंश, कुल मतलब किनारा, बड़ा ऊ है तो किनारा। चिर, छोटा छोटा ई की मात्रा है तो पुराना, और बड़ा ई की मात्रा है चिर में तो वस्त्र होता है या कपड़ा होता है, ठीक है। कली, कली मतलब कलयुग, और बड़ी ई की मात्रा अधखिला फूल, मतलब वो जो कलियाँ होती है ना, जब फूल खिलते हैं उससे पहले क्या होती है, कली होती है वो। दिन मतलब दिवस होता है, और बड़ी दी मतलब गरीब होता है। भिक्षु मतलब साधु, और भिक्षुक मतलब भिखारी, ठीक है। आदि, आदि मतलब आरंभ, छोटी ई वाली, ठीक है। बड़ी ई का होता है तो अभ्यस्त। देन ग्रह, ग्रह मतलब सूर्य चंद्र ये सब जो होते हैं ये सब क्या है, ग्रह है। और गृह, गृह मतलब होता है घर। मेघ मतलब बादल, मेध मतलब यज्ञ, और मतलब तरफ, और मतलब तथा, ठीक है। और मतलब तरफ, और मतलब तथा, ठीक है। इसके बाद ये क्या है, ये इतने से ही पढ़ने से हो जाएगा, इसमें से डेफिनेटली आएगा ही। मुहावरे देख लेते हैं। मुहावरे में देखिए, आग बबूला होना मतलब बहुत क्रोधित होना, ईंट का जवाब पत्थर से देना, तो मैंने बताया ही आप लोगों को मुहावरे किस तरीके से लिखने हैं, ठीक है। देन ईद का चांद होना, बहुत दिनों बाद दिखना, नमक मिर्च लगाना, बात को बढ़ा चढ़ा कर कहना, नौ दो ग्यारह होना, भाग जाना, अंधे की लकड़ी एकमात्र सहारा, घोड़े बेचकर सोना, निश्चिंत होना, आस्तीन का सांप, कपटी मित्र, कमर कसना, तैयार होना, लल्लो चप्पो करना, खुशामद करना, अपना उल्लू सीधा करना, अपना काम निकालना। देन इसके बाद क्या है, दंग रह जाना, आश्चर्यचकित होना, हवा में बातें करना, बड़ी बड़ी बातें करना, ठीक है। तो इस वीडियो में मैंने आप लोगों को क्या क्या दिए, पर्यायवाची दिया, विलोम दिया, श्रुति सम भिन्नार्थक शब्द दिया और मुहावरे दिया। बाकी का समास, वाक्य शुद्धिकरण, वाक्य परिवर्तन, ये सब जो है अलंकार में नेक्स्ट वीडियो में आपको प्रोवाइड करूँगी, ठीक है। तो चलिए तब तक के लिए बाय, टेक केयर।